ये body fat percentage और इतना मसल मास तो ये नेचुरल बॉडी बिल्डर कभी भी अचीव नहीं कर सकता। natty झूठ बोल रहा है ये। इतना मसल मास, इतना कम body fat percentage हो ही नहीं सकता। ये ज़रूर इंजेक्शन ले रहा होगा, ज़रूर पीडी इस पे होगा, ज़रूर you know train और क्लैनब्यूट्रॉल ये सब चीज़ें ले रहा होगा, हमसे झूठ बोल रहा है, राइट। यही सब दिमाग में आप लोगों के घूमता रहता है ना कि नेचुरल बॉडी की क्या लिमिट है, कितना लोअर body fat percentage पे जा सकता है इंसान, और क्या INSTAGRAM पे जो दिखाई दे रहा है इतने बिल्कुल चीरे पड़े हुए हैं एब्स में, ड्राई लुक, ईयर राउंड, साल भर वैसे ही लग रहे हैं, कैसे लग रहे हैं ये, क्या झूठ बोल रहे हैं, ऐसा मेरे से तो नहीं हो रहा अचीव। तो आज मैं इन सारे सवालों का आपको जवाब दूंगा कि भाई पॉसिबल क्या है, कहाँ रियलिस्टिकली सोचना है और कहाँ पे सोचना है यार ये बकवास बात हो रही है, पागल बना रहे हैं हमको, ठीक है। So let's talk about this today. So सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेकिन उससे पहले कई दिनों बाद वीडियो आया है तो थम्स अप बटन को पहले ही क्लिक कर दो, Like कर दो और Subscribe बटन को भी दबा दो ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको मिलते रहें, ठीक है। तो भाई सबसे पहले तो ये आप ये समझो कि नेचुरल बॉडी होता क्या है, नेचुरल फिजिक और एक इनहेंस्ड फिजिक में क्या अंतर है। नेचुरल बॉडी का मतलब होता है जिसमें किसी भी तरह के स्टेरॉइड्स और परफॉर्मेंस इनहेंसिंग ड्रग्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है, ठीक है। स्टेरॉइड्स में आपके एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स आ गए और परफॉर्मेंस इनहेंसिंग ड्रग्स में बहुत सारे ऐसे ड्रग्स जिससे आपकी पावर, परफॉर्मेंस बढ़ती है, एम्प वगैरह हो गया, टर्मिन वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें लोग लेते हैं, आपको नहीं पता होगा तो ठीक है, चुपके चुपके से बताते नहीं है। सो, ये डिफरेंस होता है एक नेचुरल बॉडी में जिसने कभी भी जिंदगी में किसी भी तरह की परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए कोई ड्रग और स्टेरॉइड, एनाबॉलिक स्टेरॉइड का इस्तेमाल नहीं किया है। अब मैं ये बातें इसीलिए कर पाता हूं क्योंकि मैं ये अपनी जिंदगी में मैं इससे गुजर चुका हूं, ठीक है। मैं अपनी पूरी जिंदगी में नेचुरली ही लिफ्ट कर रहा हूं, नेचुरली ट्रेन कर रहा हूं, इतने साल हो गए हैं, पंद्रह बीस साल, तो तब ये बातें मैं आपको रियलिस्टिकली बता पा रहा हूं क्या अचीवेबल है और क्या नहीं। नाउ एक नेचुरल बॉडी बिल्डर, एक नेचुरल लिफ्टर, एक नेचुरल जिम गोअर एक हार्ड डाइट करके, एक अच्छी ट्रेनिंग, कैलकुलेटेड, समझ के, पढ़ के, सीख के क्या टेक्निकली काम करता है क्या नहीं करता है, डाइट उसकी बॉडी के हिसाब से एक बहुत ही बेहतरीन body fat percentage यानी कि पाँच से सात परसेंट का body fat percentage, ठीक है, अचीव कर सकता है, जिसे कहते हैं हम स्टेज लुक, जिसको स्टेज में जाके आप बॉडी बिल्डिंग जब करते हो उतना ड्राई लुक, उतना लोअर body fat percentage चाहिए ही चाहिए होता है। यही सेम चीज आप फोटोशूट के लिए भी इस्तेमाल करते हो, यानी कि आपका फोटोशूट है, ठीक है, आपकी पिक्चर आ रही है, आपका कोई इंपॉर्टेंट ब्रांड के साथ कोलैबोरेशन है, आपको फोटोशूट करना है, वीडियो शूट करना है, you need to have that body fat percentage ताकि आप बेहतरीन लगें। अब इस चीज में क्या होता है, एक नेचुरल जो लिफ्टर होता है, बॉडी बिल्डर होता है, वो बहुत श्रिंक हो जाता है, पतला हो जाता है, ठीक है। जब टी शर्ट पहनेगा तो आपको लगेगा अरे यार क्या मच्छर सा इंसान है, जब टी शर्ट उतारेगा, पंप करेगा, लाइटिंग सही होगी, कैमरा एंगल सही होंगे, तो इतना ह्यूज लगेगा कि यार क्या बॉडी है, ठीक है, क्योंकि मसल्स बिल्कुल एकदम तराशे हुए नजर आते हैं, पंप होते हैं, ठीक है। तो वो अचीवेबल है, लेकिन बहुत ही मेहनत, बहुत ही हार्ड ट्रेनिंग, डाइट कैलकुलेटेड, मजाक मस्ती नहीं, एक एक ग्राम तक आपको मेजर करना पड़ता है, कैलकुलेटेड कितने घंटे तक मैं कार्डियो करूंगा, ट्रेनिंग करूंगा, वो फिक्स होता है, कितना सोऊंगा वो भी फिक्स होता है, बहुत सारी चीज़ें, तब जाके वो आप low body fat percentage as a natural lifter achieve कर पाते हो। ध्यान रहे, ये जो लुक है आपका ये बहुत ही टेम्परेरी है, इसको आप कंटिन्यू नहीं कर सकते। ये अगर आप करोगे तो ये आपके लिए जानलेवा होता है, यानी कि आपकी बॉडी के लिए हेल्दी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम, जब आप इतने low body fat percentage पे होते हो ना, तो वो मजबूरी होती है, आपको एक टास्क दिया गया है, आप एक कमांडो माइंडसेट में होते हो कि यार ये काम पूरा करना है। जब वो काम पूरा आप कर रहे होते हो ना, तो बॉडी को बहुत तकलीफ में डाला होता है आपने। आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स को आप डिस्कार्ड कर देते हो, डिप्लीट कर देते हो बॉडी से, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, एनर्जी का सोर्स नहीं ले रहे होते हो आप, पानी आप पी रहे होते हो वो भी सोच सोच के, क्योंकि ड्राई लुक चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ कई सारे न्यूट्रिएंट्स, फाइबर आपकी बॉडी में नहीं आ रहे होते, कई तरीके के माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बॉडी में नहीं आ रहे होते, क्योंकि आप खाना नहीं खा रहे होते हो प्रॉपर। तो ये बॉडी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं होता है। इसकी वजह से आपकी बॉडी कमजोर होने लगती है, जॉइंट्स, लिगामेंट्स, बोन्स कमजोर होने लगते हैं, मसल बड़ा अच्छा दिख रहा है, कट्स एकदम, लेकिन अंदर से बहुत कमजोर हो आप। उसके साथ साथ एक भयंकर चीज, हार्मोनल इंबैलेंस। आपकी बॉडी में तरह तरह के हार्मोन्स होते हैं, चाहे मेल की बॉडी हो, फीमेल की बॉडी हो, राइट, वो इंबैलेंस क्रिएट होता है। अगर एक नेचुरल बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल की बात करूं मैं अपने, जब मैं अपने नॉर्मल ईयर राउंड फिजिक में होता हूं तो मेरा टेस्टोस्टेरोन का लेवल मेरे एज के हिसाब से लगभग 600 नैनोग्राम पर डेसीलीटर से लेकर 800 के बीच में फ्लो करता है, कभी-कभी ऊपर भी चले जाता है, ठीक है, डिपेंडिंग के डाइट कैसी चल रही है, स्लीप कैसी चल रही है, वगैरह वगैरह। लेकिन जब मैं कट करता हूं तो बहुत नीचे पहुंच जाता है। जब मैं 6% 7% पर पहुंच रहा होता हूं तो वो लगभग 300 के आसपास, 250 के आसपास, बहुत कम है ये, बहुत कम है एक नॉर्मल इंसान के लिए। ये 80 साल के, 70 साल के बूढ़े में होना चाहिए इतना, ठीक है, इतना कम। तो वो मतलब एक बहुत ही गलत स्थिति होती है आपकी शरीर के लिए। और कुछ लोग तो मज़े मज़े में इस body fat percentage को लंबा खींचने की सोचते हैं कि नहीं नहीं अच्छा लग रहा हूँ मैं, लोग क्या कहेंगे कि भाई चर्बी चढ़ गई और क्या कहते हैं भाई आप थुलथुले हो गए हो। भाई जान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपका काम हो गया, फोटोशूट हो गया, आपका वीडियो हो गया, आपका स्टेज हो गया, come back to the normal आपके उसमें। जब आप इस फेज में होते हो और भी एक प्रॉब्लम होती है, हंग्री। आप हंगर आपकी बॉडी इतनी बढ़ा देती है, मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाता है, आपको ज़्यादा भूख लगती है। कुछ भी ऐसे ऐसे लोगों ने बात कही है कि मतलब मैं डॉग फूड भी सर्व कर रहा हूँ तो उसमें भी उसकी खुशबू से भी मुझे भूख लग रही है, ठीक है। ऐसे ऐसी क्रेजी आपका दिमाग प्ले करता है। उसके साथ साथ आपके स्लीप पैटर्न्स खराब हो जाते हैं, रात को नींद नहीं आती, यूरिनेट करते हो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा वॉशरूम जाते हो क्योंकि पानी पी रहे होते हो बहुत ज़्यादा प्रेप के टाइम पे, ठीक है। लास्ट के वीक में तो आप ड्राई करने के लिए कम पानी पीते हो, लेकिन उससे पहले आप प्रेप में खूब पानी पी रहे होते हो, खूब यूरिनेट कर रहे होते हो, टाइम वेस्ट आपका होता है, ठीक है। रात को उठ उठ के आपको जाना पड़ता है, नींद खराब होती है, आपका दिमाग रिलैक्स नहीं होता है, ठीक है। इसी के साथ साथ आप फोकस नहीं कर पाते हो अपने काम में। आपका सिर्फ एक ही काम होता है उस पीरियड में, डाइट करना, खाना खाना, बॉडी मसल बिल्ड करने के लिए जिम जाना और उसके बाद सो जाना, बस यही काम होते हैं। आप और काम में फोकस नहीं कर पाते हो। और ये मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, इस दुनिया में जितने भी लोग low body fat percentage 5-7% पे जाने की कोशिश करते हैं ना, they can not function properly. कुछ काम करने भी जाओगे दिमाग नहीं लगेगा, पढ़ाई लिखाई, काला अक्षर समझ में नहीं आता क्या लिखा हुआ है, दिमाग काम नहीं कर रहा होता है, आप इरिटेटेड होते हो, एजिटेटेड होते हो, गुस्सा आ रहा होता है आपको कि यार खाना नहीं मिल रहा है, वैसे दिमाग खराब कर रहा है, ठीक है। तो ये फेज बहुत ही मतलब टेम्परेरी ही होना चाहिए, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होना चाहिए, इसको लंबा मत खींचना। लोग आधे पागल हो गए इस चक्कर से, और ये पागलपन फिर you know आपस के लोगों को दिखाई देता है, उनके दोस्तों को दिखाई देता है, उनके you know जो भी लोग उनको देख रहे हैं उनको पता चलता है कि यार ये क्या हो गया, ये इंसान पागल हो गया ये, ठीक है। सो नेवर स्ट्रेच, और ये सब पे अप्लाई होता है, not just natural lifters, enhanced भी जो है वो उस फेज में होते हैं, 5-7% वाले low body fat percentage में दे आर क्रैंक्ड, और उस टाइम पे तरह तरह की और भी चीज़ें चल रही होती हैं उनकी बॉडी में, स्टेरॉइड्स, ड्रग्स, परफॉर्मेंस एनहांसिंग, तो और भी ज़्यादा काम खराब होता है वहाँ तो। But talking about specifically body fat percentage की, तो वो अपने आप में बहुत ही एक घातक चीज़ है जो आपको लंबे वक्त तक नहीं करना है। तो अब बात करते हैं कि वो कौन सा बॉडी फैट परसेंटेज है जो आप साल भर मेंटेन कर सकते हो, जो हेल्दी है आपके लिए। तो भाई यहाँ पे होता है आपका रेंज। कुछ लोग 10 से 12% के बॉडी फैट में बहुत अच्छा फंक्शन करते हैं, लीन लुक भी नजर आता है, एब्स भी नजर आ रहे होते हैं, बहुत डिफाइंड, बहुत ड्राई लुक नहीं, but decent aesthetic look, beach look, ठीक है। और कुछ लोग 12 से 15 वाले को हेल्दी मानते हैं और हेल्दी रह पाते हैं। अब ये डिपेंड करता है जेनेटिक्स टू जेनेटिक्स पे। कुछ लोगों के जेनेटिक्स you know naturally लीन होते हैं, मतलब वो पैदा ही वैसे हुए हैं, तो वो लीन बॉडी के साथ पैदा हुए हैं और वो ज़्यादा अपने बॉडी में फैट परसेंटेज को ज़्यादा बढ़ाए बिना भी हेल्दी रख सकते हैं। तो वो 10 से 12 के आसपास वो एक बॉडी फैट परसेंटेज को साल भर मेंटेन कर सकते हैं। कुछ लोग 12 से 15 में। अब ये सिचुएशन में क्या होता है कि आप दिख भी अच्छे रहे होते हो, ठीक है, 12 से 15 में मान लो कि 13 बॉडी फैट परसेंटेज, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अपनी अभी राइट नाउ मैं 13 के आसपास हूँगा, 12.5 13 के आसपास, और मैं स्ट्रॉन्ग फील करता हूँ। इसमें मैं लिफ्ट भी कर रहा हूँ, you know 45 किलो के डंबल बेंच प्रेस में भी लग रहे हैं 8-10 रेपिटेशन के लिए, सही स्ट्रेंथ है, सही फोकस्ड है पढ़ाई में, बिजनेस में, हर एक चीज में I am focused. मतलब वो काला अक्षर भैंस बराबर नहीं लग रहा है, मतलब अभी कुछ पढ़ता हूं तो दिमाग में घुसता है, फोकस करके मेरा जो you know response time है वो फास्ट है, क्विक है, इरिटेशन नहीं होती है, ठीक है। तो वो आपको चाहिए लाइफ में, जिंदगी भी तो जीनी है, मतलब बॉडी बॉडी बना के हम कहाँ जाएंगे। बॉडी बिल्डर भी अगर हो तो यार एक हफ्ते में ही जो करोगे वो स्टेज में ही करोगे ना, पीक पीक वीक में उसके बाद स्टेज में चढ़ोगे, खत्म हो गई बात। लेकिन उसके बाद जिंदगी भी तो जीनी है, पैसा भी कमाना है, फैमिली है, पचास चीज़ें हैं। तो इसीलिए ये ईयर राउंड वाला चक्कर जो है एक हेल्दी बॉडी फैट परसेंटेज पे ही रखना चाहिए। सो ये जो 10 से 12 परसेंट और 12 से 15 परसेंट वाले जो ये सेट पॉइंट्स है ना, इसे बॉडी फैट सेट पॉइंट्स भी बोला जाता है। यानी कि जेनेटिक्स टू जेनेटिक्स, इंसान टू इंसान, ये बॉडी फैट परसेंटेज वेरी करते हैं, जिसमें वो हेल्दी फील करते हैं, ठीक है, बिना बॉडी को नुकसान पहुंचाए और एक relatively lean body fat percentage को मेंटेन किए। अब इंसान चाहे किसी भी बॉडी टाइप का हो, mesomorph, ectomorph, you know, endomorph, किसी भी बॉडी टाइप का हो, उसका बॉडी फैट परसेंटेज कम किया जा सकता है। उसका बॉडी फैट सेट पॉइंट भी आप देखोगे ना तो वो 12-15 के आसपास ही होगा। अब वो चाहे तो वो 5-6 परसेंट पे भी जा सकता है, हार्ड डाइट करके, हार्ड ट्रेनिंग करके, सही कैलकुलेटेड ट्रेनिंग करके जा सकता है, लेकिन वो भी उसको भी टेम्परेरीली वहीं पे रहना पड़ेगा, लंबे वक्त तक वो भी नहीं रह सकता वहां पे, ठीक है। तो अब समझते हैं ये जो लोग आपको 10 परसेंट से नीचे बॉडी फैट परसेंटेज 6, 7, 8 परसेंट या 9 परसेंट ईयर राउंड दिखा रहे हैं, ठीक है, कहीं पे भी वीडियो में, कहीं पे भी अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में रेगुलर बेसिस पे आप जिम में देख रहे हो किसी को, and when they say they are natural, या फिर वो you know कोई भी सब्सटेंसेस, परफॉर्मेंस एनहांसिंग ड्रग्स या फिर स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल नहीं करते, तो ये एक बहुत ही डाउटफुल केस है। क्योंकि जितने भी आप प्रॉपर हार्डकोर नेचुरल लिफ्टर्स देखेंगे वो स्टेज के टाइम पे तो बहुत ड्राई लगते हैं बिकॉज इट्स मैंडेटरी, और वो वहां जाने के लिए तपना पड़ता है, ठीक है, पहुंचा जा सकता है नेचुरल तरीके से भी, लेकिन जैसे ही वो स्टेज से उतरते हैं within few weeks they come back to the normal shape, और वो नॉर्मल शेप हल्की सी सॉफ्ट होती है, जैसे मैं सॉफ्ट सॉफ्ट सा लग रहा हूँ अभी, ठीक है, कुछ लोगों की नज़र में बहुत हार्ड लग रहा हूँ, लेकिन this is a soft look, ठीक है। और वही बारह परसेंट, ग्यारह परसेंट, तेरह परसेंट, चौदह परसेंट, डिपेंडिंग पंद्रह के आसपास वहीं पे खेलते हैं, ठीक है। वो ज़रूरी भी है, आप पूरे साल भर एक लुक में, यानी कि वो छः सात परसेंट वो ड्राई स्टेज वाले लुक में नहीं रह सकते। और जो लोग आपको वो INSTAGRAM पे या कहीं पे भी दिखा रहे हैं ना, दे प्रॉब्ली चीटिंग यू. ये हाँ, यहीं से शुरू होती है किसी को चीट करना, किसी को धोखा देना, जो बहुत ही अनरियलिस्टिक गोल्स लोगों के मन में बैठा देती है कि अरे ये तो साल भर ऐसे लगते हैं, हैं आप क्यों नहीं लग रहे हो, आपकी बॉडी इतनी वो नहीं है, ये नहीं है, और ये ऐसे लग रहे हैं तो हो सकता है कि ये बहुत मेहनत करते होंगे या बहुत कुछ अलग सी डाइट कर रहे होंगे। ऐसा नहीं है, वो वो चीज़ आपको नहीं बता रहे जो वो आपको बिना बताए चुपके से ले रहे हैं, राइट। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। कई सारे लोग होते हैं जो you know ट्रेन, क्लेनब्यूट्रॉल इसका इस्तेमाल करते हैं, दे माइट लुक स्मॉल, उतना साइज नहीं लगेगा बट हार्ड बहुत लगेंगे साल भर। इतना हार्ड लुक, इतना ड्राई शोल्डर, इतना you know shape, ये मेंटेन करना साल भर पॉसिबल नहीं है। एक फेज में शूट के दौरान आप शायद कुछ एक वीक के लिए लग रहे हो वैसे है, लेकिन आप साल भर नहीं रख सकते वो। सो ये आप किसको धोखा दे रहे हो? मतलब ठीक है, जो लोग अनजान हैं, जो लोग अभी अभी you know देखना चालू किया, शायद उनको नहीं पता चल रहा है, but you cheating yourself. ठीक है, तो उस चीज़ से आप भी बचिए और उस चीज़ से आप लोग भी बचिए जो उनको देख रहे हैं। ठीक है, तो मैं आपको रियलिस्टिकली बता रहा हूँ, 12 से 15% के आसपास आप साल भर रहिए, नेचुरल फिजिक आप मेंटेन कर सकते हो। और अगर आपकी जेनेटिक्स अलाउ करते हैं तो you can go up to 10 to 12 भी जाते हैं। लोग हैं इतने लीन लगते हैं जो एब्स और क्लियर नजर आते हैं। ठीक है, तो ये समझना पड़ेगा हमें सच्चाई को, और जितना जल्दी हम इसे समझें उतना ही जल्दी हम रियलिस्टिक गोल की तरफ बढ़ेंगे। और दूसरी बात, कभी भी आप अपने आप को किसी और से कंपेयर करते हुए जज मत करो कि यार ये तो इतना आगे है और ये इतना अच्छा डिफाइंड नज़र आ रहा है, maybe he is on something और she is on something. Maybe उसको बहुत वक्त हो गया है ट्रेनिंग करते हुए, मे बी उसने बहुत अपनी बॉडी को समझा है, रिसर्च किया है, स्टडी किया है, तब वो शायद वहाँ पहुँचा है। ठीक है, सो नेवर कंपेयर योरसेल्फ। जब आप उस लेवल पे पहुंचोगे शायद आपको लगे अरे यार ये तो अचीवेबल ही था, मैं ही खामखा उस टाइम पे परेशान हो रहा था। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो अचीवेबल नहीं होंगी, वहाँ पे एक लाइन ड्रॉ होती है। ठीक है, और वही लाइन ड्रॉ करने के लिए मैं आज आपको ये सब चीज़ें समझा रहा हूँ। ठीक है, so be realistic and this is how you should train and keep your mind healthy. Alright, I will see you soon. Take care. Jeet Selal, bye bye.